नमस्कार, TDC NEWS पर आज यह प्रोग्राम समर्पित है देश के एकमात्र सर्वमान्य अखिल भारतीय किसानों के नेता Swami Sahajanand Saraswati को। आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे स्वामी जी ने नाराज होकर 1936 से 1938 के बीच कांग्रेस से भी बड़ा किसानों का संगठन खड़ा कर दिया। ऐसा क्या हुआ कि गांधीवादी Swami Sahajanand Saraswati ने किसानों के लिए गांधी जी को ही छोड़ दिया, कांग्रेस को छोड़ दिया, और आखिर कालक्रम में ऐसा क्या घटा कि खुद Subhash Chandra Bose को कहना पड़ा कि Swami Sahajanand Saraswati किसानों के लिए आराध्य हैं, देवतुल्य हैं, फिलासफर हैं, हमारे फॉरवर्ड ब्लॉक के गाइड हैं और लाखों लोगों के हीरो हैं। दरअसल अंग्रेज भारत में आए व्यापार करने के लिए। अनादिकाल से भारत एक कृषि प्रधान देश रहा है और आज भी निसंदेह है, और अंग्रेजों का व्यापार भी किसानों की उपज पे ही आधारित था। सो उनका व्यापार एक कृषि प्रधान देश और समाज को प्रभावित करने लगा। प्राचीन कृषि व्यवस्था एक नए प्रशासनिक ढांचे और दबावों से धीरे-धीरे टूटती गई और अंततः बिखर सी गई। किसान सरकार के कर, जमींदार की जमींदारी, साहूकारों की साहूकारी और व्यापारियों के दबाव के चक्रव्यूह में उलझ कर रह गया। किसानों की गरीबी बढ़ने लगी और साथ में सरकार, जमींदार और साहूकार के खिलाफ किसानों में असंतोष भी बढ़ने लगा। पूरे देश का किसान परेशान हो गया। देश में अंग्रेजों से लड़ने के लिए कई राजनीतिक संगठन बन चुके थे। मील के कामगारों, मजदूरों के लिए मजदूर संगठन भी बनने शुरू हो गए थे, लेकिन किसान संगठित नहीं था। उनकी समस्याएं आंचलिक थीं, अलग-अलग थीं, सो उनका कोई संगठन नहीं बन पाया। क्षेत्रीय किसान समितियां जरूर थी, लेकिन उतनी प्रभावी नहीं थीं। किसान संगठित तो आज भी नहीं है और ना ही किसानों का कोई देशव्यापी सर्वमान्य संगठन है। 65% कृषि आधारित आबादी वाले इस देश में आज किसी किसान नेता का नाम शायद ही आपके जुबान पर हो। अभी कुछ दिनों पहले ही किसान महीनों तक नंगे बदन दिल्ली की सड़क पर बैठे रहे, लेकिन दिल्ली से सटे यूपी, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान तक के किसानों को तो पता भी नहीं चला होगा। साथ देने की तो बात ही छोड़ दीजिए। किसी बांध से विस्थापित होने वाले किसान जब प्रदर्शन करते हैं तो देश के दूसरे हिस्से के किसानों को कोई फर्क नहीं पड़ता है। खैर, 1915 में जब गांधी जी भारत आए, अपना राजनीतिक आंदोलन शुरू किया, तो भारत में उनके आंदोलन का आधार ही किसान और किसानों की समस्याएं बनी। चंपारण में उनका किसानों के लिए किया गया आंदोलन किसानों को फलीभूत हुआ, उससे ज्यादा फायदा खुद गांधी जी को हुआ। चंपारण की घटना से गांधी जी को देश के तत्कालीन पटल पर प्रसिद्धि दिलाने में, आम लोगों तक पहुंचाने में और गांधी को मोहनदास से महात्मा बनाने में बड़ा सहायक सिद्ध हुआ। भले बाद में किसान आंदोलनों से गांधी जी उतनी तल्लीनता से नहीं जुड़ पाए, लेकिन चंपारण और खेड़ा आंदोलनों से किसानों में एक उम्मीद जरूर जगी कि अगर किसान संगठित हो जाएं तो उनकी समस्याएं जरूर सुनी जाएंगी और देश में किसान संगठन बनने शुरू हो गए। 1920 के आसपास Swami Sahajanand Saraswati राजनीतिक रूप से सक्रिय हुए, किसानों के लिए आवाज उठाने लगे और अपने विचारों के लिए, किसानों की आवाज के लिए उन्होंने कांग्रेस का मंच चुना। गांधी जी से प्रभावित होकर एक निष्ठावान कांग्रेसी की तरह कांग्रेस के हर अधिवेशनों, सभाओं में भाग लिए और साम्राज्यवाद के विरुद्ध कांग्रेस के आंदोलनों में किसानों को शामिल कराने में स्वामी जी ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 1928 में पटना में और उन्नीस सौ उनतीस में सोनपुर के मेले में स्वामी जी ने जिला स्तरीय किसान सभाओं का आयोजन किया और बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना की। गांधी जी के सिद्धांतों के अनुरूप स्वामी जी काम करने लगे। शुरू में तो स्वामी जी अपने पास चरखा तकली भी रखते थे, सूत काटते थे, कपड़े बुनते थे। स्वामी सहजानंद किसानों को कांग्रेस से जोड़ने की बात करते रहे, किसान कांग्रेस से जुड़ते भी रहे। लेकिन कांग्रेस में जमींदारों का अच्छा खासा प्रतिनिधित्व था, संख्या ज्यादा थी तो प्रभाव भी ज्यादा था। कांग्रेस गरीबी, शोषण और जमींदारी उन्मूलन की बात तो करती थी, लेकिन जमींदारों के विरुद्ध कोई कठोर नीति, वचन या कदम उठाने के लिए कभी तैयार नहीं रही। स्वामी जी जब स्वतंत्रता आंदोलनों के दौरान जेल गए तो वहां एक किसान नेता और कांग्रेसी नेताओं को जेल में मिलने वाली सुविधाओं में विसंगति अनुभव की और उनका मन कांग्रेस की राजनीति की इकाई से भर गया। उनको लगने लगा कि कांग्रेस किसानों के लिए जमींदारों और साहूकारों के विरुद्ध कुछ नहीं कर पाएगी। और रही सही उम्मीद 1934 के भूकंप के दौरान किसानों पर जमींदारों द्वारा किए गए अत्याचारों ने तोड़कर रख दिया। स्वामी जी ने बिहार दौरे के समय गांधी जी से कहा कि सरकार भूकंप रिलीफ के नाम पर जो पैसा किसानों को कर्ज के रूप में दे रही है, खेतों से बालू निकालने के लिए कर्ज दे रही है, जमींदार उन पैसों को जबरन मालगुजारी के नाम पर हड़प ले रहे हैं और दुर्भाग्यवश उन जमींदारों में दरभंगा महाराज का भी नाम है। गांधी जी ने कहा कि दरभंगा महाराज को यह पता चलेगा तो वो जरूर ऐसा नहीं करेंगे। दरभंगा महाराज के मैनेजर गिरेंद्र मोहन मिश्रा तो कांग्रेसी भी हैं, वो लोग ऐसा नहीं करेंगे। स्वामी जी अपनी किताब मेरा जीवन संघर्ष में लिखते हैं कि गांधी जी की इन बातों से उस भूकंप के बाद दूसरा मानसिक भूकंप मेरे अंदर आया और गांधी जी पर मेरी अश्रद्धा हो गई। स्वामी जी ने ठान लिया कि अब अपनी लड़ाई अपने बूते लड़नी होगी। 1933 और 1935 के दौरान स्वामी जी ने बिहार के 10 जिलों में कम से कम 500 किसान सभाएं की। 1935 में हाजीपुर में किसान सभा सम्मेलन कराया। इसका असर यह हुआ कि बड़ी तादाद में किसान स्वामी सहजानंद से जुड़ते चले गए।
ढाई लाख किसान मेंबर बने और स्वामी सहजानंद ने अखिल भारतीय किसान संगठन बनाया। और 1936 में जब लखनऊ में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ तो उसी के साथ देश भर के किसानों ने भी लखनऊ में एक सभा की और फिर 11 अप्रैल 1936 को अखिल भारतीय किसान सभा की नींव पड़ी। Swami Sahajanand Saraswati अखिल भारतीय किसान सभा के पहले अध्यक्ष बने। स्वामी सहजानंद की अगुवाई में kisan andolan पूरे देश में धार पकड़ता गया और किसान उनकी धारा से जुड़ते गए। आलम यह था कि स्वामी सहजानंद की सभाओं में कांग्रेस की सभाओं से ज्यादा भीड़ होने लगी। स्वामी जी और kisan andolan का प्रभाव ही कहिए कि अगले साल यानी 1937 में फैजपुर में हुए अधिवेशन में किसानों की समस्याओं को रखने के लिए कांग्रेस को बाध्य होना पड़ा और किसान आंदोलनों को समर्थन देने के लिए कांग्रेस प्रस्ताव लाई। लेकिन कांग्रेस का दक्षिणपंथी धड़ा जो जमींदारों का समर्थक था, उन्हें स्वामी जी और किसानों का आंदोलन शायद रास नहीं आ रहा था। धीरे धीरे हालात ये हो गए कि चंपारण, सारण और मुंगेर की कांग्रेस कमेटियों ने स्वामी सहजानंद को इन जिलों में आने और सभा करने से मना कर दिया। बिहार कांग्रेस कमेटी ने कांग्रेसियों को बिना इजाजत किसान सभा की बैठकों में, आंदोलनों में, किसानों के लिए होने वाले प्रदर्शनों में शामिल होने की मनाही कर दी। यहां तक कि एक बारगी दिल्ली से भी कांग्रेस आला कमान ने किसान आंदोलन में बिना अनुमति शामिल न होने का फरमान जारी कर दिया, लेकिन गांधी जी के हस्तक्षेप के बाद उस फरमान को तुरंत वापस ले लिया गया। देश में बोल्शेविक क्रांति का प्रभाव पड़ना शुरू हो गया था और साम्यवाद का असर भी दिखना शुरू हो गया था। कम्युनिस्ट पार्टियों का गठन होना भी शुरू हो गया था। कांग्रेस में साम्यवादी विचार शामिल होते जा रहे थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस में समाजवाद के पैरोकार के रूप में स्थापित हो रहे थे और साथ ही आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया जैसे नेता कांग्रेस में रहकर ही समाजवाद का झंडा बुलंद करने में लगे थे। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस का दक्षिणपंथी ग्रुप जमींदारों के एजेंटों के साथ मिलकर स्वामी जी की सभाओं और स्वामी जी के किसानों पर प्रभाव को कमतर करने में लगे हुए थे। स्वामी सहजानंद का झुकाव अब धीरे धीरे साम्यवाद की तरफ बढ़ता जा रहा था। स्थिति ये आ गई कि किसान हित के लिए बने कानूनों से असंतुष्ट होकर स्वामी जी ने नारा दिया कि जो अन्न वस्त्र उपजाएगा अब वो कानून बनाएगा, ये भारतवर्ष उसी का है, अब शासन वही चलाएगा। एक तरफ कांग्रेस भारतीय रियासतों और अंग्रेजों के खिलाफ उनके आंदोलन को समर्थन देने की बात कहने लगी, तो वहीं दूसरी तरफ जमींदारों और रियासतों से ही शोषित प्रताड़ित किसानों की समस्याओं को लेकर स्वामी जी अब इतने मुखर हो चले थे कि देश में kisan andolan चरमोत्कर्ष पर पहुंच गया। स्वामी जी ने अब दूसरा नारा दिया कि मालगुजारी नहीं भरेंगे, लठ हमारा जिंदाबाद। और इस तरह Swami Sahajanand Saraswati ने kisan andolan को गांधीवाद और कांग्रेस से निकालकर पूर्ण रूप से साम्यवादी बना दिया।
Subhash Chandra Bose जब कांग्रेस छोड़कर फॉरवर्ड ब्लॉक बनाए तो उन्होंने स्वामी सहजानंद की महत्ता को समझा, याद किया। Subhash Chandra Bose ने स्वामी जी के लिए लिखा है कि Swami Sahajanand Saraswati is in the land of ours a name of conjure with, the undisputed leader of the peasant movement of India. He is today the idol of masses and hero of millions. It was indeed a rare fortune to get him as chairman of reception committee of All India Anti-Compromise Conference at Ramgarh. For the Forward Bloc, it was the privilege and an honor to get him as one of the foremost leader of the left movement and as a friend, philosopher and guide of Forward Bloc itself. Swami Sahajanand Saraswati के जीवन से जुड़ी और ढेर सारी बातें हम अपने अगले अंक में करेंगे, क्योंकि हमारे पास ढेर सारी बातें हैं। हम एक किसान पुत्र के रूप में उनको श्रद्धांजलि देते हैं, उनका नमन करते हैं, उनको याद करते हैं और उनके विचारों पर, उनके पद चिन्हों पर चलने का आह्वान करते हैं। आप देखते रहिए TDC news.